तो चलिए आज हम जानेंगे अनेक शब्दों के लिए एक शब्द। तो प्लीज़ वीडियो को like, share एंड कमेंट करना ना भूलें और हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें और जो बगल में बेल आइकन है उसे भी प्रेस कर लें। तो चलिए अब हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। जिसके आर पार देखा जा सके उसे हम एक वाक्य में पारदर्शक कहेंगे। वह धरती जो उपजाऊ हो उसे हम एक शब्द में उर्वरा कहेंगे। वह जो रोगी न हो उसे हम एक शब्द में निरोग कहेंगे। जो याद रखने योग्य हो उसे हम एक शब्द में स्मरणीय कहेंगे। जिसका ईश्वर में विश्वास हो उसे हम एक शब्द में आस्तिक कहेंगे। तो चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं। जिस पर विश्वास किया जा सके उसे हम एक शब्द में विश्वसनीय कहेंगे। जिसका वर्णन न किया जा सके उसे हम एक शब्द में अवर्णनीय कहेंगे। जिसमें दया न हो उसे हम एक शब्द में निर्दयी कहेंगे। सब कुछ जानने वाला उसे हम सर्वज्ञ कहेंगे। वह जो मर्म को स्पर्श करे उसे हम मर्म स्पर्शी कहेंगे। जिसका मन एक विषय में लगा हो उसे हम एकाग्रचित कहेंगे। जिसकी तुलना न हो सके उसे हम अतुलनीय कहेंगे। जिसका जन्म हमसे बहुत पहले हुआ हो उसे हम एक शब्द में पूर्वज कहेंगे। जिसकी आयु लंबी हो उसे हम एक शब्द में दीर्घ आयु कहेंगे। जो अपने पर ही निर्भर हो उसे हम एक शब्द में आत्मनिर्भर कहेंगे। अधिक बोलने वाला अर्थात जो अधिक बोलता है उसको हम एक शब्द में वाचाल कहेंगे। वह मनुष्य जिसकी पत्नी मर गई हो उसे हम विधुर कहेंगे। अपने निश्चय से न डिगने वाला उसे हम अविचल कहेंगे। जो पुरुष लोहे के समान सुदृढ़ हो उसे हम लोह पुरुष कहेंगे। हाथी को हाँकने के लिए प्रयुक्त हुक अंकुश कहलाता है। घृणा करने योग्य उसे हम घृणित कहेंगे। छात्रों के रहने का स्थान उसे हम छात्रावास कहेंगे। जिसका कभी अंत न हो उसे हम अनंत कहेंगे। जिसका पति मर गया हो उसे हम विधवा कहेंगे। जो समय के अनुसार उचित हो उसे हम यथोचित कहेंगे। शक्ति के अनुसार जितना हो सके उसे हम यथाशक्ति कहेंगे। शरण में आया होगा उसे हम एक वाक्य में शरणागत कहेंगे।
जो एक भी अक्षर ना जानता हो उसे हम निरक्षर कहेंगे। जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो उसे हम जितेंद्रिय कहेंगे। जिसकी इच्छाएँ बहुत ऊँची हों उसे हम महत्वाकांक्षी कहेंगे। प्रार्थना करने वाला उसे हम एक वाक्य में प्रार्थी कहेंगे। Thank you.